झारखंड में बीते कुछ दिनों से लगातार हो रही बारिश ने इन किसानों के चेहरे पे मुस्कान ला दी है, जो कहीं ना कहीं गुम हो गई थी। लगातार इस बात का खतरा मंडरा रहा था कि कहीं इस बार सूखा ना पड़ जाए। लगातार आंकड़े भी दिए जा रहे थे कि लगभग 50 प्रतिशत डेफिसिट था रेनफॉल में, और बाय एंड लार्ज यहाँ वर्षा के पानी पे ही खेती निर्भर करता है। 70 प्रतिशत लोग जो हैं वो खेती पे निर्भर करते हैं, और अगर बारिश वक्त पे नहीं हो, 12 से 1400 मिलीमीटर बारिश की जरूरत यहाँ हर साल होती है। मुख्य क्रॉप जो है वो धान की खेती है। 2018-19 में छप्पन लाख मीट्रिक टन अनाज का उत्पादन यहाँ से, राइस का उत्पादन हुआ था। 17-18 की बात करें तो 44 लाख मीट्रिक टन हुआ था। लेकिन इस बार खतरा का बादल जो है वो मंडरा रहे थे। जाहिर तौर पे जो बारिश बीते कुछ दिनों में हुई है उससे कहीं ना कहीं ये राहत महसूस कर रहे हैं। इनसे सीधे बातचीत करते हैं, ये कितनी राहत की बात है पूरे जो झारखंड भर में किसान हैं उनके लिए कि बारिश लगातार कुछ दिनों से हो रही है और 12 अगस्त से फिर बारिश होगी।
अभी तो सर थोड़ा हल्का बारिश आया है तो थोड़ा राहत मिला है, फिर भी हम लोग पानी मोटर पाइप लगा के हम लोग पटा के
नहीं, अब जो 12 से फिर होना है पानी,
फिर बारह का बीच में अगर पानी उनी आएगा, बारह अगस्त तक पानी आएगा, दशहरा उशहरा में पानी आएगा तो धान होने का संभावना है, और नहीं तो थोड़ा कम बेसी इसी तरह से पटा उटा के करना पड़ेगा हम लोग को।
12 अगस्त, 12 अगस्त, हाँ, तो मतलब वाकई आप लोग को थोड़ा सा राहत है।
राहत है थोड़ा।
ये बताइए कि अभी आप लोग क्या कर रहे थे, क्या ये ये क्या चल रहा है बताइए।
धान रोप रहे हैं बोलो ना,
धान रोप
हाँ, इधर आइए, इधर आइए, सामने आइए, सामने आके बताइए ये अभी क्या कर रहे हैं।
हाँ।
मतलब जो बिचड़ा है, जो बड़ा हो गया सैपलिंग्स जो है उसको उसमें डाल रहे हैं खेत में
हाँ
बीड़ा उखाड़
बीड़ा।
बीड़ा सोप के रोप रहे हैं।
के उसको अभी रोप रहे हैं बोल के
हाँ, ये कितना दिन पहले आप लोगों ने उसको बोया था? 20 दिन 25 दिन लगता है ना उसको,
डेढ़ महीना हो गया सर,
हाँ।
लेकिन पानी के कारण में
तो डेढ़ महीना हो गया, जल्दी
डेढ़ महीना हो गया हाँ।
डेढ़ महीना हो गया।
बीड़ा नहीं तैयार हुआ।
हाँ।
आप आइए। तो ये देख, देखा जा सकता है कि लगभग जो है सीड्स पहले जो है वो डाले जाते हैं खेत में, और उस वक्त अगर बारिश हुई तो वो सैपलिंग्स में डेवलप होता है और उस सैपलिंग को जो है पैडी जो फील्ड है उसमें ट्रांसप्लांट किया जाता है। उस वक्त बारिश की कमी हुई जिसकी वजह से किसान चिंतित थे, लेकिन अब जब बारिश आई है और उसको किसी तरह से उगाया गया था, जो हमारे सामने आप ठीक देख रहे हैं, ये देखिए बोया जा रहा है उसी सैपलिंग्स को, जो कि अब कितना, कितना, कितना महीना लगेगा अब इसको बड़ा होने में, और कटाई कब होगा?
बड़ा होने में कम से कम तीन चार महीना लगेगा,
वही अढ़ाई महीना जैसे लग जाएगा, अढ़ाई तीन महीने लग जाएगा।
अढ़ाई महीना। ये धान काटते कब है? दुर्गा पूजा दिवाली के बाद
और दिवाली के बाद, दिवाली बाद।
दिसंबर पहुंच जाएगा लगता, दिसंबर लेट हो गया ना रोपने में।
दिसंबर पहुंच जाएगा। हाँ, तो जाहिर तौर पर रोपने में लेट हुआ इनको, इसकी वजह से अब जो हार्वेस्ट सीजन होगा वो थोड़ा सा डिलेड हो जाएगा, लेकिन बीच में इनको पानी की आवश्यकता पड़ेगी।
हाँ वही हाँ।
कब कब पड़ेगी ये पानी की आवश्यकता?
ये कुछ दिन का बाद में, और जो ये पानी भर गया है ना तो फिर इसको पानी चाहिए कुछ दिन का बाद में।
ये दुर्गा दुर्गा पूजा हो गया,
हाँ,
उसका बाद में जो इसका फूटने का टाइम होता है, बीज आने का टाइम में
फूटने का टाइम है, बीजा आने का टाइम है, धान निकलने का टाइम में भी बारिश होना चाहिए।
हाँ
बारिश होना चाहिए, उस टाइम बारिश होना चाहिए।
हाँ
अगर उस टाइम हुआ तो अच्छा फ़सल होगा और नहीं तो फिर कम बेसी
और उसका बाद में जो वो बैल जो निकल गया है तो बैल निकल गया, उसमें जो दाना भरेगा उस टाइम
हाँ।
भी बारिश होना चाहिए।
बारिश होना चाहिए हल्का।
तो क्या उम्मीद कर रहे हैं इस बार आप लोग?
अब देखते हैं ऊपर वाला का भरोसा है, हम तो बोल नहीं सकते।
अब देखते हैं अब ऊपर वाला क्या करता है क्या नहीं, नहीं करेगा तो फिर पटाना पड़ेगा।
भाई जैसे गोम को पटाते हैं उस तरह का गोम पटा के फिर इसको धान जैसा भी थोड़ा बहुत बहुत
तो वो महँगा पड़ जाएगा बहुत।
हाँ महँगा
महँगा पड़ेगा।
तो जो जो गरीब किसान है वो कुछ नहीं कर पाएँगे, वो तो फिर उनके लिए दिक्कत।
तीन तीन हाँ वो तो कुछ नहीं है, दिक्कत है।
तो देखिए, जो सक्षम है उनको तो इस बात की चिंता नहीं है कि अगर बारिश हुई तब ठीक है, आ, सोने पे सुहागा, नहीं तो वो जानते हैं कि उसको जो अगर पैडी जो फील्ड है वहाँ पानी कैसे लाना है, कैसे पटाना है, आर्टिफिशियली वो पटा लेंगे। लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं वो गरीब हैं और गरीब किसान हैं, वो कर्ज लेकर खेती करते हैं, वो, वो सिर्फ भगवान भरोसे ही रहेंगे। क्योंकि यहाँ पे जो है आप जानते हैं कि पॉवर्टी जो है एक अभिशाप के तरह है। मुख्यमंत्री खुद भी कहते रहते हैं अपने भाषणों में कि गरीबी को दूर हटाना है, और यहाँ गरीबी जो है बीपीएल जो लेवल है उसके नीचे लगभग 50 प्रतिशत जनसंख्या आती है, जो कि एक वाकई कहीं ना कहीं अच्छे ओमन नहीं है। तो जाहिर तौर पे किसान जो हैं, अगर ये बारिश हुई है उससे इनके चेहरे पे खुशी आई है, लेकिन भगवान ने चाहा तो ये अब भगवान भरोसे हैं कि आगे भी इसी तरह का वेट स्पेल इन्हें मिलते रहे ताकि एक अच्छा हार्वेस्ट इन्हें मिल सके। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची।